हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Dream Eleven Dream Eleven Trinidad T ten blast की जो मैच है CCL VS SLS की। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। काफ़ी अच्छी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, नीचे क्रिएट टीम का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके आप क्रिएट टीम कर सकते हैं। लेकिन ऑलरेडी मैं तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है, और कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको जरूर दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट जरूर करूंगा कि यार अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। दोस्तों, साथ ही साथ पिछले दो तीन दिनों के वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं, मेरी टीम्स अच्छी जा रही है, इतनी भी बुरी नहीं जा रही है, तो ज़रूर सपोर्ट कीजिए। चलिए दोस्तों, अभी my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऐसे प्लेयर है दोस्तों जो कि ओवरऑल अगर इनका परफॉर्मेंस देखा जाए तो इतना अच्छा है कि उनको हम ज़रूर लेना चाहेंगे, लेकिन पिछले कुछ मैचेस से उनका परफॉर्मेंस डाउन हुआ है, तो ये थोड़ा सोच समझकर हमें टीमें बनानी होगी। तो सबसे पहले तो हमने टीम में यहाँ पर दो कीपर को शामिल कर लिया है, हालांकि तीन जो कीपर है तीनों प्लेइंग इलेवन में शामिल है, लेकिन दिनेश रामदीन का काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है दोस्तों और इनकी कंसिस्टेंसी भी अच्छी खासी रही है अगर बात करें ए जानगो से, तो इसीलिए यहाँ पे दिनेश रामदीन और जानगो दोनों को इस टीम में मैंने ले लिया है। उसके बाद बैटिंग पर चलते हैं तो बैटिंग में जय भूटान को मैंने लिया है, टी वेबस्टार काफ़ी ज़बरदस्त खेल रहे हैं दोस्तों, इन्होंने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। उसके बाद मैंने लिया है तीसरा जो बैट्समैन है एम गोविया को। जी हाँ दोस्तों, तीनों की तीनों बढ़िया बैट्समैन है, हालांकि एम गोविया का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है, लेकिन आ, जैसे कि आपको पता है रूल है ड्रीम इलेवन में आपको तीन बैट्समैन लेने ही होते हैं, तो यहाँ पे मैं इसी वजह से तीसरे बल्लेबाजों को यहाँ पे शामिल करूँगा, अलग अलग बल्लेबाजों को शामिल करूंगा। ऑलराउंडर पर पर चलते हैं तो तीन ऑलराउंडर मैंने ले लिए। आर ब्रिजाल काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है, ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा रहा है दोस्तों। उसके बाद के पूरन और डी स्विन, इनका भी परफॉर्मेंस ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन लास्ट मैच में मेरे ख्याल से इतना अच्छा नहीं रहा था। गेंदबाजी की बात कर लेते हैं तो गेंदबाजी में आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी मतलब यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं आपको। एस लेविस को लिया है, एस शंकर को ले रहा हूँ और के डिलॉन को ले रहा हूँ। तो इस तरह से ये तीन सबसे बेस्ट ऑप्शन है, तो इन तीनों को पहली टीम में ले रहा हूँ मैं। इसके अलावा भी और भी और कुछ ऑप्शंस है, लेकिन उनको अगली दो टीमों में ट्राई करूंगा लेने की मैं। तो कुल मिला के हमारी पहली टीम तो बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ करने हैं। तो यहाँ पर टी वेबस्टार जैसे कि मैंने बताया काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है इनका पूरे अभी तक सीरीज़ में। और अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो टी आर ब्रिजलाल को मैंने इस टीम का वाइस कैप्टन बनाया, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले तो दो कीपर को मैंने लिया है, दिनेश रामदीन को भी लिया है और ए जानगो को इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर बल्लेबाजी की बात करें तो जे बुटान है, टी वेबस्टार है और एम गोविया है। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे बैट्समैन यहाँ पे लिए। पहली टीम ऑफकोर्स मैं रिस्की नहीं बनाता हूँ, मोस्टली यहाँ पर पहली टीम मैं सेफ टीम बनाता हूँ जो कि आपको ग्रैंड लीग के लिए भी काम आ जाए और स्मॉल लीग के लिए भी काम आ जाए। ऑलराउंडर्स की अगर बात करें तो आर ब्रिजलाल को लिया है, के पूरन को लिया है, डी स्विन को लिया है। तीनों ने अभी तक ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतरीन किया है, तो ज़रूर आप इन तीनों को एक साथ ले सकते हैं, एक टीम में ले सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी के तो एस लेविस है, एस शंकर है, के डिलॉन है। तो यहाँ पे मोस्टली देख सकते हैं सभी ने ओवरऑल अगर देखा जाए तो परफॉर्मेंस बेस्ट किया है। ऐसे ही प्लेयर मैंने इस टीम में लिए जो कि कतई आपके लिए रिस्की नहीं है, तो इसीलिए इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए यूज कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, स्मॉल लीग के लिए यूज कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। और हो सकता है दोनों लीग भी आप लगाना चाहे, एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग, तो भी कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें फिर से तो टी वेबस्टार काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे फॉर्म में, ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है। और ब्रिजलाल काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं, बॉलिंग भी अच्छी कर सकते हैं और उनका परफॉर्मेंस भी अभी तक इस सीरीज में अच्छा रहा है। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है दोस्तों, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो सके। इस टीम को अभी क्लोज करते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनाई है मैंने। दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर कीपिंग में शुरुआत में ही मैंने यहाँ पर चेंजेस करने शुरू कर दिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक ही कीपर के साथ में जाऊंगा दिनेश रामदीन, क्योंकि इनको छोड़ना थोड़ा रिस्की भी है, तो इसीलिए भी इनको लेना ज़रूरी है। बैटिंग की बात करें तो पिछली टीम में तीन ही बैट्समैन थे, इस बार चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। जे बुटान, टी वेबस्टार दोनों तो है ही मेरे पास, लेकिन इसके अलावा भी मैंने यहाँ पर एम गोविया और ए अल्वार्ज को भी इस टीम में शामिल कर लिया। अगर देखा जाए तो इन चारों के अलावा बैटिंग में ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं और जो भी है उनका परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब रहा है, तो इसीलिए इन चारों के साथ मैं इस दूसरी दूसरी टीम में जा रहा हूँ बैटिंग में, मतलब ये चारों में से कोई भी अच्छा खेल रहे हैं आपको पॉइंट मिलने वाले हैं। गेंदबाज इसके बाद ऑलराउंडर की बात करें तो यहाँ पे ब्रिजलाल को लिया है, एक ऊपर को पिछली टीम में नहीं लिया था। ओवरऑल परफॉर्मेंस इनका भी ठीक ठाक ही है और एक ही टीम में मैं इनको लूँगा, ज़्यादा टीमों में नहीं लूँगा, ताकि ये अगर अच्छा खेल जाए तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, आप ग्रैंड लीग जीत सके या अच्छी खासी अर्निंग कर सके। इसके अलावा तीसरा जो जो ऑलराउंडर है डी स्विन भी मैं इस टीम में रहने दूंगा। गेंदबाजी की बात करते हैं तो गेंदबाजी में यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस टीम में यहाँ पर लिया है ए महेश को, इनका भी ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा रहा है।
अगर बात करें तो इनको एक टीम में मैं ज़रूर लूँगा। उसके बाद एस लेविस और एस शंकर, ये दोनों फिर से मेरे इस टीम में शामिल है। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और देख लेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दिनेश रामदीन को पिछले टीम में कप्तान नहीं बनाया था, लेकिन इनको एक जगह पे कम से कम कप्तान बनाना काफ़ी शानदार रहेगा, काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा, इसीलिए यहाँ पे उनको कप्तान बना रहा हूँ। और डी स्विन का भी परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो इनको भी आप वाइस कैप्टन कम से कम बना ही सकते हैं। अगर चलते हैं टीम प्रीव्यू की तरफ तो यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले तो कीपिंग से शुरुआत की है मैंने चेंजेस की, तो दिनेश रामदीन को ही लिया है, बाकी किसी और को नहीं लिया है। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बैट्समैन मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है, क्योंकि मैंने एक कीपर यहाँ पे कम कर लिया है। तो जे भूटान को लिया है, ए अलराज को लिया है, टी वेबस्टार को लिया है और एम गोविया को लिया। तो इस तरह से चार बैट्समैन लिए जिनका अगर देखें तो परफॉर्मेंस अच्छा या फिर ठीक ठाक रहा है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो आर ब्रिजलाल है, ए कूपर को पिछली टीम में नहीं ले पाया था, इस टीम में ज़रूर ले लूँगा। डी स्विन को भी इस टीम में शामिल कर लूँगा। उसके बाद एस लेविस को लूँगा, एस शंकर को लूँगा और ए महेश को लूँगा गेंदबाजी में। तो ये गेंदबाज भी अच्छे हैं दोस्तों, इन तीनों को भी आप एक साथ टीम में मतलब एक साथ शामिल कर सकते हैं और फ़ायदा हो सकता है। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी है, लेकिन यहाँ पे जो भी दो तीन चेंजेस किए थोड़े रिस्की साबित हो सकते हैं। तो इसीलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा रिकमेंड करूंगा कि इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए अगर आप यूज़ करना चाहें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन थोड़ी रिस्की साबित हो सकती है। तो इसीलिए आप अपने अनुसार इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए आप अपने आप, आप सोचकर यूज कीजिएगा करनी है या नहीं करनी है। अगर बात करें कि कैप्टन और वाइस कैप्टन, तो दिनेश रामदीन का ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर देखें तो काफ़ी बेहतरीन रहा है, तो इनको कैप्टन बनाना काफ़ी ज़रूरी है और डी स्विन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। साथ ही साथ इन दोनों को परसेंटेज वाइज देखा जाए तो काफ़ी कम लोगों ने कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। अगर ये परफॉर्मेंस अच्छा करते तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, तो इसीलिए मैंने इस तरह से भी कर लिया है। तो कुल मिला के दूसरी टीम भी काफ़ी अच्छी बनी है, इसको भी क्लोज कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। तीसरी टीम की बात करें तो यहाँ पे मैंने थोड़ा रिस्क लिया है, यहाँ पे रिस्क लिया है मैंने दिनेश रामदीन को मैंने इस टीम में ड्रॉप किया है, क्योंकि ऑलरेडी मैं दो टीमों में उनको ले चुका हूँ और हो सकता है कि ये कल परफॉर्मेंस अच्छा ना करे तो इस टीम को आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। अगर मैंने बात करें तो दो कीपर फिर भी लिए, एम महेश को इस टीम में लिया है। हाँ, इनका परफॉर्मेंस ओवरऑल इतना अच्छा नहीं रहा है। ए जानगो को भी मैंने इस टीम में लिया है, तो इस इन दोनों को थोड़ा रिस्क है पर लिया है, हो सकता है ये आपके ट्रम्प कार्ड साबित हो जाए। बैटिंग की बात करें तो टी वेबस्टार है, जे भूटान तो है, लेकिन यहाँ पे फिर से एक और रिस्क लिया है, ए अलेक्जेंडर को लिया है मैंने। हालांकि इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब रहा है, लेकिन एक टीम ऐसी ज़रूर बनाइएगा दोस्तों जो कि थोड़ी रिस्की हो, लेकिन इसमें से अगर जो रिस्क प्लेयर हो वो अगर खेल जाते तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। ऑलराउंडर पर चलते तो ऑलराउंडर में मैंने ब्रिजलाल को नहीं छोड़ा है और डी स्विन को भी नहीं छोड़ा है। इन दोनों को वापस मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में मैं इस बार चार गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। अगर देखें तो ए महेश है मेरे पास, के डिलॉन है, एल लेविस, एस लेविस है आपकी जगह और एस शंकर है। तो यहाँ पे चार गेंदबाज ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है और इन चारों के साथ अगर आप जाएंगे तो विकेट आपके, आपको जरूर मिलने वाले। बाकी जो कुछ ऑप्शन है के पेरी हो, बी चार्ल्स वगैरह, अगर देखेंगे तो इनका परफॉर्मेंस वो आपको दिख रहा है कि खराब है और काफ़ी ज़्यादा मैचेस खेल चुके हैं, फिर भी इतना मतलब इन्होंने पॉइंट नहीं दिए। तो आप चाहे तो उनमें से किसी को ले सकते हैं, लेकिन काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो ओवरऑल अगर देखें तो इस टीम में भी एस लेविस को मैंने कैप्टन बनाया है। काफ़ी कम लोगों ने इन पर दाव लगाया एज कैप्टन और वाइस कैप्टन, और इसके बाद जे भूटान को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया, इनको भी काफ़ी कम लोगों ने कंसिडर किया है कैप्टन और वाइस कैप्टन के। तो अब बात करें टीम प्रीव्यू के, तो सबसे पहले अगर बात करें तो कीपिंग से ही शुरू करेंगे। ए जानगो को और ए आर महेश को इस टीम में लिया है। दिनेश राबदीन को मैंने इस टीम में ड्रॉप किया है, ऑलरेडी दो टीमों में मैं ले चुका हूँ, तो आप एक जगह पे उनको ड्रॉप कर सकते हैं। बैटिंग की फिर से बात करें तो टी वेबस्टार है, जे भूटान है और ए अलेक्जेंडर, ये भी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करे तो आपके ट्रम्प कार्ड साबित हो गए, क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है क्योंकि उनका परफॉर्मेंस ही इतना अच्छा नहीं रहा है। लेकिन एक टीम में ज़रूर लीजिएगा दोस्तों, फायदे में रह सकते हैं। अगर बात करें ऑल ऑलराउंडर्स की तो डी स्विन को लिया है, आर ब्रिजलाल को लिया है, दोनों के दोनों बेस्ट ऑलराउंडर है, दोनों ने अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। गेंदबाजी में मैं चार ऐसे गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ जिन्होंने अभी तक इस सीरीज में काफ़ी बढ़िया ओवरऑल परफॉर्मेंस किया है। ए महेश है, के डिलॉन है, एल एस लेविस है और एस शंकर है। तो ये चारों के चारों गेंदबाज है जिन्होंने अभी तक काफ़ी विकेटें निकाली है इस सीरीज में, जो कि अगर फिर से निकालते तो आपको आज ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो कुल मिला के थोड़ी रिस्की लेकिन एक अच्छी टीम हमारी यहाँ पर सेट हो चुकी है। अगर इस रिस्की टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन भी रिस्की ना हो तो मजाक नहीं आएगा दोस्तों। तो इसीलिए यहाँ पर तो अच्छे प्लेयर है दोनों के दोनों, हालांकि इन पर काफ़ी कम लोगों ने भरोसा किया है एज कैप्टन और वाइस कैप्टन, लेकिन इनका ओवरऑल परफॉर्मेंस देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया रहा है। एस लेविस को कैप्टन और जे भूटान को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, दोनों के दोनों बेस्ट परफॉर्मेंस कर रहे हैं। एक अच्छी खासी बैटिंग कर रहा है, एक अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहा है। आप उल्टा भी करना चाहे जे भूटान को कैप्टन और एस लेविस को वाइस कैप्टन तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन आप अगर देखेंगे कि ड्रीम इलेवन की जो ग्रैंड लीग रहती है उसमें हमेशा वो टीम एक नंबर वन पर आ, आती है जिसमें कुछ अटपटे से प्लेयर लिए गए हो, तो वही मैं करने की यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ। हो सकता है फेल हो जाए, लेकिन अगर अगर सक्सेस होती है तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है आपके जीतने के। तो इसीलिए ये टीम मैंने इस तरह से बनाई है। I hope आपको पसंद आई होगी, इस टीम को भी क्लोज कर लेंगे। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कि कुछ चेंजेस करने चाहिए और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी सही नहीं है तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको तीनों टीमें पसंद आई होगी। अगर पसंद आए हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए। चैनल को भी अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक में डिस्क्रिप्शन देता रहता हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया है और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं, या फिर कोई और मैच के अपडेट रहते हैं तो वो भी आपको बता सकता हूँ। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।